तो देखिए यहाँ पर जैसे ही मैं अपने फिंगर को लगाता हूँ इस पर, और ये देखिए ओपन हो गया vivo Y21 mobile में। सो welcome दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप vivo Y21 mobile में In Display Fingerprint को लगा सकते हो, यानी कि आप डिस्प्ले में fingerprint को लगा पाओगे। तो कैसे करना है दोस्तों, चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना जिससे कि आप भी अपने मोबाइल में In Display Fingerprint को लगा पाओगे। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ से देखिए इस तरीके से मिल जाएगा स्क्रीन लॉक, तो आपको स्क्रीन लॉक पर क्लिक करना है। यहाँ से आपका स्क्रीन लॉक लगा हुआ होगा, तो आपको क्या करना है, उस पर पैटर्न डाल करके यहाँ पर स्वैप पर क्लिक कर देना है, यानी कि आपका जो भी स्क्रीन लॉक लगा है उसको हटा करके आपको स्वैप पर क्लिक करना है। और उसके बाद आपको चले जाना है fingerprint में। fingerprint में अगर आपकी फिंगर लगी हुई है तो वहाँ से आप उसको डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, सबसे बैक जाना है और बैक जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है प्ले स्टोर में। ध्यान से दोस्तों देखना, बहुत ही ज़रूरी स्टेप है, इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो आपको जाना है प्ले स्टोर में और यहाँ पर लिख देना है vivo थीम्स। तो vivo थीम्स को आपको सर्च कर लेना है और ये एप्लीकेशन आ जाएगी। तो इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये मैंने इंस्टॉल कर रखा है, तो आप इसको इंस्टॉल पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको क्या करना है, ओपन पर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद ये इस तरीके से ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों ध्यान से देखना, यहाँ पर आपको क्या करना है, इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए थ्री लाइन दिख रही है ऊपर की साइड में, तो आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है फन टच ओ एस, देख पा रहे हो फन टच ओ एस लिखा हुआ है, तो इसी पर आपको टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए लोडिंग लेगा, आपका जिस हिसाब से नेट होगा उस हिसाब से जल्दी यहाँ पर लोड हो जाएगा। तो आपको क्या क्या करना है, यहाँ पर देखिए सिक्स नंबर पर एक एप्लीकेशन मिल रही है आपको, यानी कि एक थीम्स मिल रही है ये वाली। तो आपको क्या करना है, पहले से ऊपर से पांच थीम्स को छोड़ करके आपको यहाँ पर सिक्स वाली थीम्स पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ऐड देखने को मिल सकती है, तो आपको क्या करना है, इस पर ऐड को कट कर देना है। जैसे ऐड को कट कर दोगे तो यहाँ पर डाउनलोड लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, डाउनलोड पर क्लिक करना है। एंड ऊपर देखिए ये डाउनलोडिंग चालू हो चुका है, तो आपको वेट कर लेना है। ये चौबीस एम बी की थीम्स है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही डाउनलोड हो जाएगी दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये थीम्स लगभग डाउनलोड होने वाली है। यहाँ पर देख पा रहे हो ये डाउनलोड हो चुकी है लगभग। तो जैसे ये डाउनलोड हो जाएगी दोस्तों, तो आपको यहाँ पर एक ऐड देखने को मिल सकती है। जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हो कि मेरे पास ऐड आ चुकी है। तो जैसे ही ये ऐड ख़त्म हो जाएगी उसके बाद आपको कट कर देना है यहाँ से। चलिए यहाँ पर देखिए सेकंड सेल ने, इसको मैं कट कर देता हूँ यहाँ से। यहाँ लिखा हुआ है क्रॉस, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्रॉस पर क्लिक कर देना है, या फिर ऑटोमेटिक ही आपकी कट सकती है। तो यहाँ पर ओके कर देना है अब आपको, या फिर चेंज थीम पर क्लिक करके आप इसको चेंज कर देते हो। तो मैं यहाँ पर चेंज पर क्लिक करूँगा।
और जैसे चेंज थीम पर क्लिक करूँगा उसके बाद मी वाला ऑप्शन मिल रहा है आपको, यहाँ पर देखिए मी लिखा हुआ है तो इस पर क्लिक कर देना है। देन आपको यहाँ पर लिखा हुआ है लोकल थीम्स, तो आपको क्या करना है लोकल थीम्स पर चले जाना है। अब यहाँ से वही वाली थीम्स यहाँ पर आ चुकी है जो भी आपने डाउनलोड की है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर अप्लाई लिखा हुआ है तो अप्लाई पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये अप्लाई हो रही है, देखिए अप्लाई हो चुकी है और कुछ लोडिंग लेगी और आपकी ये थीम्स पूरी तरह से चेंज हो जाएगी। यहाँ पर देख पा रहे हो कि आपकी जो थीम्स है वो चेंज हो चुकी है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, अब आप अपने मोबाइल को बैक चले यानी कि अपने मोबाइल को बंद कर देना है और बंद करोगे जैसे ही तो ये देखिए कमाल, यहाँ पर देखिए आपकी fingerprint जो है लग चुका है आपके डिस्प्ले में, यानी कि In Display Fingerprint लग चुका है। और जैसे मैं अपने फिंगर को यहाँ पर इस पर रख दूँगा तो ये जो है ओपन हो जाएगा। अभी फिर से फिर से दिखा देता हूँ यहाँ पर मैं, ये देखिए fingerprint ले लिया और ये ओपन हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर जो है fingerprint लगा सकते हो।